बड़ी खबर उत्रप्रदेश के सीतापुर जनपत से सामने आई है जहां संदिक दवस्था में घर की कम्री में युवक्काशम मिलने से मचा हर कब मौके पर पहुंची पुलिस ने शवका पंचिनामा भरकर पीम के लिए जिला मुख्यालय भेज कर जांट परताल की शुरू सदरपुर थान श्रित्र के मर्खापुर मजरेश शाहपुर निवासी दीपू उर्फ दीपकुमार उम्रतीस वर्ष पुत्र सुंदरलाल कश्र संदिक दवस्था में घर के कम्री में पढ़ा विला ब्रस्वतिवार सुबह देर तक जब मृतक नहीं उठा तो उसको जगानी के लिए परिवार के लोग गए तो देखा कि दीपकुमार मृतवस्था में पढ़ा है मृतक के चचेरे भाई राजाराम ने डायल 112 को सूचना दी मौके पर प्यार वी 112 और धाना सदरपुर पांची और पुलिस ने शब का पंचनामा भर कर पीम के लिए जिरा मुख्याले भेज दिया है धाना सदरपुर में तैना तुमने लिक्षक मुकेश को मान ने बताया कि मृतक के ततेरे भाई राजाराम पुत्र तेज नारायन ने थाने पर पौरी सूचना देकर शब का पीम कराने जाने की मांग की है तो घर पर कौन कुन लोग थे चाचा रहते हैं चाचा कुं अंदर पोड़ा था अब बाएर थे तो कब जानकारी थे आपको अब रोज गया थे अब राज दस बजी है अईसव चाँ तो ले निकले आए कि युदा एक बज़े आयद कोई चोंड़ गया थे एक बज़े जोंड़ेए जोंड़े शोंड़े में जान नहीं पाए हैं कि को चोंड़े गया अच्छा राद में खेते हैं इनके फैम्ली इन तो यहां सिर्फ पिता जी और दो जोग रहते हैं यह क्या कोई सेवन वन करते हैं कि किसी जीज़ का कोई नसा करते हैं दारू पिते हैं तो इनके कितने बच्चे हैं यक लड़की हो कहा है तो इसकी जानकारी प्लीज को ती आपना देए हैं इसंतृ आई प्लिस्टिज़ कि अंचनामा के लिए घेंग खेंगेकुण आपका नाम क्या है तो कौन आपके लगते हैं चाचे के लगते हैं चाचे के लटते हैं थाना कुंसा है गाउं कुंसा है यह अरग्धा पॉस्थ थाना तोदर पोड़ जिला जिस्टापोड